लाडला होके अगर नहीं जीता तो मुझे असाइनमेंट समझ में नहीं आएगा तो किसे समझ में आएगा? वाह, ये है कॉन्फिडेंस Vivian Dsena का खुद के ऊपर। लेकिन मुझे थोड़ा ना डाउट हो रहा है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि बिग बॉस ने लाडला लाडला कह के इंट्रोड्यूस तो करवा दिया, बिग बॉस ने कॉफ़ी भी भेज दी, ये सब कुछ बिग बॉस करते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि विवियन को जिस तरीके से दिखाना चाहिए मेकर्स उस तरीके से दिखा नहीं रहे हैं, या फिर घर के अंदर विवियन कुछ कर नहीं रहे हैं। क्योंकि विवियन का पॉइंट ऑफ व्यू होता है, वो एक बार एक डायलॉग जैसा कुछ बोल के चले जाते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि उससे ज़्यादा भी हो सकता है। आप देखो ना कि झुंड में करणवीर के अगेंस्ट सारे खड़े हैं, लेकिन विवियन के अगेंस्ट कोई भी नहीं है, सब विवियन के साथ खड़े हैं। तो भैया जब साथ खड़े होंगे ना तो वहाँ पे थोड़ी चीज़ें कम समझ में आती हैं, लोगों का अगेंस्ट होना ज़रूरी है इस गेम में। तो यहाँ कोई विवियन के अगेंस्ट नहीं है, और मुझे ऐसा पता नहीं क्यों लग रहा है कि मेकर्स भी जो कल तक विवियन के साथ थे वो विवियन के साथ नहीं है, वो बल्कि करण को भले ही उन्होंने लाडला नहीं कहा है, लेकिन करण को जिस तरीके से वेकअप कॉल्स दिए गए हैं उस तरीके का वेकअप कॉल विवियन को नहीं दिया गया है। तो विवियन को अगर ऐसा लग रहा है कि वो असाइनमेंट साइन करके आया हुआ है और लाडला बन के आया हुआ है तो मेकर्स उसको शो जिताने वाले हैं। तो सॉरी विवियन, हमें आप विनर बनते हुए थोड़े से मुझे ऐसा लग रहा है कि करणवीर भी उस लिस्ट में आ रहा है, रजत भी उस लिस्ट में है। तो ये सारी चीज़ें बड़ी देखने और समझने वाली हैं। फ़िलहाल अनुराग कश्यप से विवियन ने अपने दिल की बात करी है कि दो तीन बेटियों का फादर है विवियन, और किस तरीके से यहाँ से वो जाना चाहता है या शो जीतना चाहता है। उसने कहा कि नहीं, मैं शो ही जीतना चाहता हूँ, जो कि बहुत अच्छी बात है। विवियन का अगर देखा जाए तो चाहत के मैटर के अलावा बाकी कहीं वो गलत नज़र भी नहीं आता है। चाहत के मैटर में भी वो कई बारी ठीक लगता है, लेकिन कई बारी थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाता है। जैसे कि कल जब चाहत के लिए बहुत गंदा गंदा अविनाश बोल रहा था, वहाँ पे विवियन ने एक आवाज़ नहीं उठाई, लेकिन जैसे ही करणवीर ने श्रुतिका के लिए कुछ बोला, विवियन आ गया वहाँ पे, करण ये तू क्या कर रहा है, तुझे ना अपने वर्ड्स की चॉइस थोड़ा सा सोच समझ के करनी चाहिए। तो इस तरीके की जब वो बातें करता है तो थोड़ा सा ना यहाँ पे हिपोक्रेसी विवियन की भी दिखती है। बाकी आप लिखिएगा आपको क्या है कहना कि आप विवियन को विनर देखते हैं या नहीं।